Hello everyone, welcome to my channel Life Nurturing. आज मैं आप सबके साथ Think Like a Monk book की summary को आगे प्रोसीड करूंगी और उसके आगे के और फाइव की पॉइंट्स जानेंगे। Part two, grow key seven mind. हम सबकी कोई ना कोई बुरी आदत या थिंकिंग का पैटर्न होता है, जैसे कि गुस्सा, डर, लालच, ईगो। पर अगर हमने अपने माइंड को मास्टर करना सिखाया तो हम इन सबसे ओवरकम कर पाएंगे। अपने माइंड को कंट्रोल करने के लिए हमें डिटैचमेंट की प्रैक्टिस करनी चाहिए। छोटे-छोटे टेम्पररी चैलेंजेस लीजिए, जैसे कि स्वीट्स या अल्कोहल को छोड़ना, गॉसिप, कंप्लेन और कंपैरिजन अवॉइड करना। एक और तरीके से हम अपने माइंड पे कंट्रोल पा सकते हैं। चलिए जानते हैं। पहला, स्पॉट द अटैचमेंट। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल लेते हैं हम, अगर आप बार-बार फ़ोन चेक कर रहे हैं तो आप ऐसा क्यों कर रहे हैं आखिर? बोर होने की वजह से, लेजीनेस की वजह से या फिर अकेला महसूस करने की वजह से। दूसरा, स्टॉप एंड रीथिंक इट। रुक जाइए और सोचिए कि आखिर आपने कितनी लिमिट रखी है स्क्रीन टाइम की, क्या आपने अपनी लिमिट क्रॉस की है? तीसरा, स्वैप इन न्यू बिहेवियर। आप फ़ोन चलाने के बदले हाफ आवर वॉक कर सकते हैं या एक week no social media challenge ले सकते हैं। आप जानते हैं हमारे माइंड को डेली मेंटेनेंस की ज़रूरत होती है। जो थॉट्स हमने सर्व करते हैं, हमारी वैल्यू से मैच होते हैं, उन्हें रखें। अपने थॉट्स को रीफ्रेम करें। ऐसे सेंटेंसेस का यूज़ नहीं करें कि मैं परेशान हूँ, मैं स्लो हूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकता। उसके बदले कहें कि मैं इस पर काम कर रहा हूँ, मैं सुधर रहा हूँ। अब नेक्स्ट की जानते हैं, key eight, build self esteem not ego. अगर आपकी चॉइसेस डिफर करती हैं जब आप अकेले होते हैं और तब जब आपको कोई जज करने के लिए होता है या आपको किसी को इम्प्रेस करना होता है, इसका मतलब आपको अपना सेल्फ स्टीम को बढ़ाना होगा और ईगो को रिड्यूस करने की सख्त ज़रूरत है आपकी लाइफ में। सेल्फ स्टीम आपको अलाउ करता है कि ज़रूरत नहीं है कि सब आपको पसंद करें और ईगो चाहता ही है कि सब आपको अप्रिशिएट करें। सेल्फ स्टीम बढ़ाने के लिए और ईगो को कम करने के लिए हम दो चीज़ कर सकते हैं। चलिए जानते हैं वो दो चीज़ें क्या हैं। पहली, आपको ये सोचना बंद करना होगा कि आप दूसरों से बेहतर हैं।
मंकी माइंड हमेशा ये सोचता है कि उसने दूसरों के लिए अच्छा किया है और दूसरों ने उसके लिए क्या गलत। पर एक मंक माइंड ये सोचता है कि उसने दूसरों के साथ क्या गलत किया और दूसरों ने उसके साथ क्या अच्छा। अगर आप भी ऐसे थॉट प्रोसेस रखेंगे तो आप ज़्यादा ग्रेटफुल रहेंगे। ग्रेटफुल रहिए, आपकी लाइफ अपने आप इम्प्रूव हो जाएगी। अगर आप किसी को कुछ दे रहे हैं तो ये मत सोचिए कि वो चीज़ आपने उसे दी है, लाइफ ने उन्हें दिया है। डिटैच फ्रॉम द ईगो. हमें ईगो रहता है हमारे प्रोफेशन का, अचीवमेंट्स का, जॉब का, ब्यूटी का, मनी का, पर ये सब टेम्पररी चीज़ें हैं। एक्चुअली हम सब एक अवेयरनेस हैं जो इन सारी चीज़ को एक्सपीरियंस कर रहे हैं, पर हमें इनसे अटैच नहीं होना। अगर आपकी कोई इंसल्ट करता है तो उसको अलग नज़रिए से देखने की कोशिश करें, उस पर वर्क करें। अगर आपको कोई कॉम्प्लीमेंट देता है तो ग्रेटफुल रहें उन लोगों के लिए जिन्होंने आपको उस कॉम्प्लीमेंट के लायक बनाया। दूसरों की सक्सेस सुनकर खुश होएं, उनको और ज़्यादा प्रेयर्स दें। Part 3, सर्व की 9, ग्रैटिट्यूड, थैंकफुल। हमें हमेशा अपने दिन की शुरुआत ग्रैटिट्यूड से करनी चाहिए। आप अपने आप ऑब्जर्व करेंगे कि आप अपनी लाइफ में ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ देख पाएंगे, ज़्यादा खुश रहेंगे, आपको ज़्यादा अच्छा महसूस होगा। ग्रैटिट्यूड को एक हैबिट बनाएं, ग्रैटिट्यूड जर्नल रखें, सोने से 5 मिनट पहले ग्रैटिट्यूड लिख के सोएं। मॉर्निंग ग्रैटिट्यूड, जय कहते हैं सुबह उठें तो उल्टा लेट जाएं, जैसे आप अपने हाथों को रखते हैं जब आप प्रेयर करते हैं वैसे रखें और ग्रेटफुल फील करें। जो कुछ भी है आपकी लाइफ में, आपको जो कुछ भी दिया है उन सारी चीज़ों के लिए ग्रैटिट्यूड फील करें। सुबह उठते ही, खाने के पहले ग्रेटफुल फील करें। जब आप रिलैक्स कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं, तब ग्रेटफुल फील करें। खुशी को विजुअलाइज करें। अब ये कैसे करना है? जब आप meditation करते हैं, एक मोमेंट के लिए उस टाइम और उस प्लेस को विजुअलाइज करें जिस टाइम आप खुश थे। सोचें आप कैसा महसूस कर रहे थे जब वो चीज़ आपने एक्सपीरियंस की थी। उस खुशी को वापस अपने में एंटर होने दें। किसी भी सिचुएशन को या इंसिडेंट को जज बिल्कुल भी ना करें। अपने आप से पूछें कि क्या अपॉर्चुनिटी मिल सकती है मुझे या कौन सा लेसन सीख सकते हैं हम। आप जिनके लिए बहुत ज़्यादा ग्रेटफुल हैं उनके लिए ग्रैटिट्यूड लेटर कभी-कभी लिखा करें, आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा और उनके साथ आपका रिलेशन और ज़्यादा स्ट्रांग होगा। की 10, रिलेशनशिप्स।
इस बुक में जय ने बताया है, जो भी एनर्जी आप बाहर देते हैं आपको वो वापस ज़रूर मिलती है। पर प्रॉब्लम आ जाती है एक्सपेक्टेशन में। हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जिस इंसान से हमने प्यार किया, वापस प्यार भी उसी इंसान से मिले, पर हमेशा ऐसा नहीं होता ना। आपको प्यार किसी और के थ्रू ज़रूर मिलेगा। हमें चार तरीके की करेक्टरिस्टिक्स चाहिए होती हैं लोगों में। पहली करेक्टरिस्टिक, जो आपको सुने, जो आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कैपेबल हो। दूसरा, केयर, जो हमेशा आपके लिए बेस्ट चाहे, जो आपकी परवाह करे। तीसरा, जिनकी स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी हो और उनकी वैल्यूज़ आपकी वैल्यूज़ से मैच करें। चौथा, जो आपके लिए हमेशा अवेलेबल हो। पर रियलिटी यही है कि ऐसा कोई भी नहीं होता जिसमें ये सारी चारों क्वालिटीज़ हर टाइम पर प्रेजेंट हो, और ना ही आप ऐसा रोल प्ले कर पाएंगे किसी और की लाइफ में। आपकी लाइफ में जो भी लोग हैं उन्हें कैटेगराइज करें कि वो कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको शो कर रहे हैं, या हो सकता है कि वो कोई और अच्छी चीज़ आपकी लाइफ में ला रहे हो और उनके लिए आप ग्रैटिट्यूड फील करें। उससे पहले आप खुद सोचें कि आप कौन सी वैल्यूज़ उनकी लाइफ में ऑफ़र कर रहे हैं। ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हमें प्यार देने में ज़्यादा विश्वास करना चाहिए। अगर आप अच्छा रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको खुद क्लियर रहना ज़रूरी है कि आप क्या चाहते हैं उस रिलेशनशिप से। अगर आप क्लियर नहीं रहेंगे अपने थॉट्स में तो आप गलत लोगों को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करेंगे। हमें ना अपनी लाइफ में ये एक्सेप्ट कर लेना चाहिए कि हर रिलेशनशिप लाइफ टाइम के लिए बिल्कुल भी नहीं होता है। कुछ रिलेशनशिप किसी पर्टिकुलर रीज़न के लिए होते हैं, कुछ पर्टिकुलर सीज़न के लिए होते हैं, हाँ, और कुछ फॉरएवर के लिए भी होते हैं। जय कहते हैं हमें कनेक्शन को चूज़ करना चाहिए ओवर अट्रैक्शन। एक लॉन्ग लास्टिंग रिलेशनशिप के लिए आपका इमोशनल और स्पिरिचुअल कनेक्शन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जय रिकमेंड करते हैं जब भी आप अपने पार्टनर के साथ रहें तो क्वालिटी टाइम स्पेंड करें, जब आप इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से डिस्ट्रैक्टेड ना हो, आप एक डीप कन्वर्सेशन में इन्वॉल्व हों, आपकी प्रेजेंस और अटेंशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपनी लाइफ में बार-बार गलत रिलेशनशिप में आते हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं आप खुद को प्यार नहीं करते, आप खुद को समझ ही नहीं पा रहे हैं। अगर आपको ये लगता है कि आप इनकम्प्लीट हैं और कोई और आके आपको कंप्लीट करेगा या आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करेगा, आपके पेन को कम कर देगा, तो आप गलत सोच रहे हैं। आपको खुद को खुद ही हील करना होगा। जब आप एक गिविंग स्टेज में होंगे, जब आप पूरी तरीके से प्यार देने के लिए रेडी होंगे, ना कि मांगने के लिए, तब आप सेम वैल्यू के इंसान को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर पाएंगे।
की इलेवन, सर्विस। एक मंक की तरह सोचने का मतलब है सर्विस देना। जितना हमें मिला उससे ज़्यादा हम इस दुनिया को देना चाहते हैं। सर्विस देने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। सर्विस आपको दूसरों से और वर्ल्ड से कनेक्ट करेगा। सर्विस आपके में ग्रैटिट्यूड, काइंडनेस बढ़ाएगा और स्ट्रेस, नेगेटिविटी को कम करेगा। सर्विस देने से आप ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करेंगे। अपनी लाइफ में कभी भी सर्विस देने के लिए बेस्ट टाइम या सिचुएशन मत ढूंढिए। सर्विस माइंडसेट क्रिएट करने के लिए जय रिकमेंड करते हैं अपना सर्कल एक्सटेंड करें जिनकी आप केयर करेंगे। पहले फोर टू सिक्स ऐसे लोग रखें जिनकी आप केयर करेंगे, फिर अपना सर्कल एक्सटेंड करें धीरे धीरे। जब भी सर्व बहुत ही काइंड इंटेंशन के साथ किया जाता है तब रिटर्न की कोई एक्सपेक्टेशन नहीं रखता। जब भी भी आप किसी को कुछ दे रहे हैं, चाहे वो कोई चीज़ हो या कोई अच्छा इमोशन, वो आपके पास है इसलिए आप दे पा रहे हैं। तो अगर अपनी लाइफ में डिटैचमेंट सीखना है तो सर्विस सबसे अच्छा पाथ है। अब क्वेश्चन आता है कि हम सर्विस कहाँ दें। उसके लिए जय रिकमेंड करते हैं आप ऐसे तीन मोमेंट्स लिखिए जब आप अपनी लाइफ में लॉस थे, बहुत ज़्यादा ही आप परेशान थे, जब आपको किसी की ज़रूरत थी, किसी की हेल्प की ज़रूरत थी। वैसे ही लोगों को ढूंढें जो आज अपनी लाइफ में उस सिचुएशन में फंसे हुए हैं, उनकी हेल्प करें, उन्हें उस सिचुएशन से निकालें, उन्हें इमोशनल सपोर्ट दें। आई होप आपको इस video से बहुत कुछ सीखने को मिला हो। Like and subscribe my channel, video को शेयर करें and thank you so much for watching.